हेलो स्टूडेंट्स, सिंपल क्वेश्चन का आंसर आप बताएंगे, तुरंत आप 5 सेंटीमीटर मार देंगे, क्योंकि आपको पता है कि ऑब्जेक्ट प्लेस्ड किया जाता है 5 सेंटीमीटर mirror से, जो कि डिस्टेंस इमेज, इमेज की डिस्टेंस पता करना है फ्रॉम द ऑब्जेक्ट। आप कहेंगे कि जो plain mirror होता है जितनी दूरी पर ऑब्जेक्ट रखते हैं उतनी दूरी पर इमेज बनता है, जो कि गलत है। 5 सेंटीमीटर ऑप्शन आपका सही नहीं है। आइए इसी को देखते हैं कि क्यों ऐसा है, क्यों 5 सेंटीमीटर आप जो इमेज है वो सही नहीं है। तो यहाँ क्वेश्चन को समझिएगा अच्छे से। ये आपका है plain mirror. क्या है? Plain mirror. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास टेंथ में आप जानते हैं कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो है एमसीक्यूज फॉर्म में आते हैं, <clears throat> हम लोग इसको समझते ही हैं बोर्ड एग्जाम में भी। तो इसको आप अच्छे से देखिए ध्यान से कि an object is placed 5 centimetre from the mirror. एक mirror से जो ऑब्जेक्ट को रखा जाता है वो 5 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाता है। ये ध्यान दीजिएगा, ये जो है ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पर रखा जाता है, ये हो गया, मान लीजिए इधर ऑब्जेक्ट रख दिया गया, ये हो गया आपका ऑब्जेक्ट। क्या हो गया? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पर है? 5 सेंटीमीटर की दूरी पर। कब आपको 5 सेंटीमीटर, कब ऑप्शन आपका सही रहेगा, कब 10 सेंटीमीटर सही रहेगा, कब कब क्या कैसे रहेगा, सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको देखना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, तो आपको पता है अगर 5 सेंटीमीटर की दूरी पर जो है ऑब्जेक्ट रखा जाता है plain mirror पे, तो उसके अंदर जो इमेज बनती है वो भी कितने सेंटीमीटर बनती है, 5 यानी 5 सेंटीमीटर की दूरी पर ही बनती है। ये आपको बात पता है और <clears throat> ये आपको पता है कि 5 सेंटीमीटर की दूरी बनती है, लेकिन क्वेश्चन पूछा क्या है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आखिर क्वेश्चन पूछा क्या है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, an object place 5 centimetre from the mirror, mirror से 5 सेंटीमीटर दूर रखा है। What is distance of image from the object, object से इमेज तक की दूरी पूछा है, ना कि अगर यहीं पर जो है अगर आप आपका पूछा होता mirror से तो अलग बात है, अभी पूछा है ऑब्जेक्ट से, ऑब्जेक्ट से 5 ये हो गया और 5 ये हो गया, कुल मिला के पाँच, फाइव प्लस फाइव यानी 10 सेंटीमीटर। आपका ऑप्शन 5 नहीं सही होगा, बल्कि क्या सही होगा, सी ऑप्शन सही होगा, 10 सेंटीमीटर, क्योंकि कहाँ पूछा है ऑब्जेक्ट से। अगर बच्चों बिल्कुल इस बात में कंफ्यूजन मत होइएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर हम लोग का पूछा जाता जो है कि ये ऑब्जेक्ट से ना पूछा जाता, फ्रॉम द mirror, अगर यहाँ पर हम लोग का mirror लिख दिया जाता तो आपका आंसर क्या सही हो जाता, अगर यहाँ mirror लिख दिया जाता तो आपका आंसर सही हो जाता, ये mirror यही है तो यहाँ से दूरी 5, आपका ऑप्शन 5 हो जाता। लेकिन अब mirror नहीं लिखा हुआ है, ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है, तो आपका ऑप्शन क्या सही होगा, 10 सेंटीमीटर। आई होप इस बात को आप समझ गए होंगे कि कब 5 सेंटीमीटर लगाना है, जब कब आपको 10 लगाना है, 10 लगाना है। तो 5 तब लगाना है जब आपसे mirror से पूछेगा, और अगर 10 तब लगाना है जब ऑब्जेक्ट से डिस्टेंस पूछेगा। तो इसमें ऑब्जेक्ट से पूछा इसलिए आपका ऑप्शन सी सही होगा, 10 सेंटीमीटर। Okay, thank you.